दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरीके से आपने Oppo F19s mobile में fingerprint screen lock को सेट कर सकते हो, यानी कि इन डिस्प्ले जो fingerprint है उसको आप इनेबल कर सकते हो। तो चलिए गाइस, कैसे करना है इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आपको इस तरीके से यहाँ पर शो हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जाना है, नीचे एक ऑप्शन मिलेगा आपको पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक का। तो आपको पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए लॉक स्क्रीन पासवर्ड पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपके में नहीं लगा है, अगर आपको fingerprint लगाना है तो आपको fingerprint पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करोगे तो आपको अपना पैटर्न डाल देना है, जो भी अगर आपने नहीं बनाया तो उसको सेट कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर देखिए एक फिंगर मैंने ऐड कर रखी है। अब दूसरी फिंगर को ऐड करने के लिए आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ओके कर देना है। जैसे आप ओके करोगे तो ये बोल रहा है कि अपनी फिंगर को fingerprint पर लगाइए। तो यहाँ पर आपको लगाना है और जब तक लगाना है जब तक ये पूरा यहाँ पर जो है रिकॉग्नाइज ना कर ले। देखिए मैं लगा रहा हूँ, इसी तरीके से आपको भी लगाना है और ये जो है रिकॉग्नाइज कर रहा है। तो अभी ये देखिए फुल होता जा रहा है। तो आपको भी इसी तरीके से लगा देना है यहाँ पर, और जैसे ये फुल हो जाएगा तो उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर डन का। तो अभी मैं दिखाता हूँ आपको, ये रिकॉग्नाइज कर रहा है। तो दोस्तों ये कुछ कम फास्ट है क्योंकि ये देखिए यहाँ पर डन आ चुका है, तो आपको डन पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर देखिए इस पर क्लिक करके आपको एनरोल कर देना है। तो दोस्तों अब यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि आपकी दो फिंगर लग चुकी है और इस तरीके से आपका fingerprint भी स्क्रीन लॉक में यूज हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए use fingerprint for screen lock लिखा हुआ है। आप चाहो तो ऐप लॉक के लिए भी यहाँ पर इनेबल कर सकते हो। उसके लिए आपको इस पर क्लिक करके अपना पासवर्ड डाल देना है और जैसे इनेबल कर दोगे तो आप ऐप लॉक में fingerprint को ऐड कर सकते हो। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर जो है लगा कि नहीं लगा। तो यहाँ पर देखिए मैं जैसे इसको ओपन करता हूँ और यहाँ पर अपनी फिंगर को दे देता हूँ तो ये ऑन हो चुका है। तो यहाँ पर देख पा रहे हो कि ये देखिए यहाँ पर ऑन हो रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर जो है fingerprint app lock, fingerprint screen lock को सेट कर सकते हो।